इसमेच देखें कि राजगार्ट पर विदेशी महमानों के आने का सिलसिला जारी हो चुका है और सभी राश्टाध्यक्ष जी-20 में शामिल होने वाले राश्टाध्यक्ष और राश्टों के प्रतिनी दि राजगार्ट पहुँच रहे हैं और वो आज श्रद्धा सुमन अर करेंगे सत्याहिंसा का पाठ पढ़ाने वाले विश्व को सत्याग्रात की सीख सिखाने वाले राष्टपिता महत्मा गाधी को और लगातार यहां पर देशी महमानों के आने का सिलसिला जारी है राष्टपती राष्टपिता महत्मा गाधी को माफ करिये राष्टपिता महत् लेने के लिए भारत आये हुए हैं अगवानी कर रहे हैं विदेश्मंत्राले के वरिष्टा धिकारी और अन्य लोग और राजगाट का अगर ये देखे पूरा का पूरा जो परिद्रिश्य है बहुत खूबसूरत तरीके से इस खेत्र को एक प्रेणास्थल के रूप में वि आगट कर रहे हैं और आने का सिलसिला शुरू हो गया है इस समय विदेशी महमानों का अनेक विदेशी महमान जो की पहुंच रहे हैं राजगाट राजगाट जो की और अगवानी कर रहे हैं अंग वस्त्र देकर और साथी साथ है अगर देखें तो सभी सिरिल रामफोसा अफ्रीकन यूनियन जो की शामिल हुआ है जो की अफ्रीकन यूनियन शामिल हुआ है कल एक विशिष्ट सदस्त के रूप में और डिग्निटीज जो है उनके आने का सिलसिला लगातार जारी है जो भारत भारती इता के रूप को यहाँ पर देखेंगे जो की भारत के सत्याहिंसा के स्वरूप को यहाँ पर देखेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्रमोधी अगवानी कर रहे हैं अनेक डिग्निटीज का जो की राजगाट पहुच रहे हैं, राश्पिता महत्मा गाधी को श्रधा सुमन अरपित करेंगे, राश्पिता महत्मा गाधी जिन्होंने सत्याहिंसा का पाठ पूरी दुनिया को पढ़ाया, जिन्होंने सत्याहिंसा अस्तेया परिग्रह ब्रह्मचर की नीतियों को अपना कि किस तरीके से सत्य के प्रयोग के द्वारा और सत्य के आग्रह के द्वारा अहिंसा के द्वारा शांतिपूर सहस्तित वाले एक विश्व का निर्मार किया जा सकता है इसे विश्व का निरमाड जोकी वस्धिय कुटुमगम की बात करता हूए। जी पुर्थ इसा पातौर राश्दधा म्ति नरेंदर मोदी भाहनं उनका स्वागत करें लात शद्धा सुमन अर्पिट करेंगे। राश्रपिता महत्मा गाधी को श्रद्धानजली अर्पित करेंगे और उन्हें कार्याणजली अर्पित करेंगे, सत्य हिंसा की जो सीखंव ने शिखाई पूरी दुनिया को उसको आत्मसाथ करेंगे, भारत भारती यता के उन मंत्रों को यहां पर चरिचार्थ होते हुए द प्रतिक औस बाघ में से प्रदान मंत्री नर्यंद्रमोधि अंतर राष्य प्रत्म लिए े सर्टके से अगर दिको यह को धू एक वह स्थान है यहां पर शांत की प्रड़ेता रहीं साथ की पूयारी इंया पर चेंचा मलीन है और पस तरीके से अगर देखें तो ये वह स्थान है जहां पर शांती के प्रड़ेता, अहिंसा के पुजारी, जहां पर चिर्मिद्रा में लीन है लेकिन वहां पर जलने वाली निर्वात, निश्कम, बीपशिखा, सत्य अहिंसा का पाठ दुनिया में बताती है एक ऐसी अलग जगाती है जो भारत भारतियता को, विश्व बंदुत की भावना को, वजदोय कुतमोगम की भावना को पुरी दुनिया के सामने स्थापित करती है विश्व स्थापित करती है और उधी भावों को आत्म साथ करते हुए प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जो की राश्ट निर्माड में नए भारत के निर्माड में लगे हुए है विश्व स्वासे संगठन के प्रमुक घरबेसस वो भी पहुंच चुके हैं राजगार्ट धानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वागत करेंगे उनका और ये सभी राश्रा अध्याट शुर्व संस्था प्रमुक सामोहिक रूप चे वहाँ पर राश्वपिता महत्मागांधी क श्रधा सुमन अरपित करेंगे श्रधनियु देने के साथ ही लगातार भरक कारियोंजली भी दे रहा है करा स्वत्व भारत अभ्यान के रूप में है कारिय आवास निर्माड करके विकास के पायदान पर अंतिम छोड़ को सश्rt करने की है महत्पा गांधी जी ने हमेशा कहा था कि मैं एक जंतर देता हूँ, एक मंत्र देता हूँ, जब भी कोई कारे करें आप, जब भी कोई निरने ले आप, तो आप यह जरूर स्कोचे कि आपका वो कारे, आपका वो निरने अंतिम पाइदान पर खड़े व्यर्ति को कितना अंतियोदे की भावना जिससे की अंतियोदे का मंत्र निकला और अंतियोदे जिसको आत्मसाद करते हुए पथ अंतियोदे, प्रण अंतियोदे, लक्ष अंतियोदे को आत्मसाद करते हुए प्रधान मंत्री नहरेंद्र मुरी इस समयने भारत कर निरमार कर रहे हैं, वाज जिस्ट्वा गांधि जी के अगर बात करें तो उन्होंने सत्य हंसा को एक हतियार के रूप में उन्होंने इसका इस्तेमाल किया, सत्य हंसा का लिट निखिशा का जो पाठ उन्होंने पढ़ाया पूरी दुनिया को, अगर देखे तो कहा गया है कि अहिंसा पर्मो धर्मस तथा अहिंसा परमतपः अहिंसा परमम सत्यम यतो धर्मा परवर्थते अहिंसा परम धर्म है अहिंसा परमतप है अहिंसा ही परम सत्य है जिसके धर्म की परवर्थती आगे बढ़ती है और अहिंसा सत्य और अहिंसा के रचना बनाई गई है गांधी जीने अपने जीवन को चाहे वो सत्य के प्रयोग हो चाहे वो सत्यागरह के प्रयोग हो उनको उन्होंने पूरी जीवन उन्होंने अपना लगाया सत्याहिंसा के सिध्धानतों को आत्मसाथ करते हुए पूरी दुनिया को उन्होंने बताया कि क किस तरीके से सत्याग्रह के द्वारा विस्तारवादी सोच को मात दी जा सकती है। को गाधी जी का सर्वप्रिय खादी वस्त्र जो है उसके द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभी जी ट्वल्टी सदस्य देशों के प्रत्निधियों, राश्टा ध्यक्षों और संस्था प्रमुखों का स्वागत कर रहे हैं जो की एक-एक करके पहुंच रहे हैं रा का प्रेम सब कुछ उनमें समाविष्ट था और अंतराश्टी इस्तर पर अगर देखें तो अनेक दिग्गज देता विचारक सबने गांधी जी से प्रेणा लिए चाहिनिलसन मंडेला की बात करें आंग सांसूकी की बात करें महान वग्यानिक अलबर्ट आइंस्रीन की बा कि अगर देखें कि जाहें वह मध्यपूर्व हूं चाहे वह येशिया हो चाहे वह योडिक्षड अफ्रीका में गांधी जीकर सत्यागरा के प्रयोग है और अफ्रीका के देशों के साथ आज भारत के बढ़ते हुए ऐसे संबंद हो जिसको ग्लोबल साउथ की आवाज कही जाती है वस्धोय कुटुम्वकम की जहां पर बात कही जाती है सत्याहिंसा के द्वारा एक के ततस्ता की नीद का अनुसरन करते हुए गुत्मिर्पेक्ष्टा की नीद का अनुसरन करते हुए समवाद और कूदमीत के जरिए वैश्विक विवादों के समाधान के सिर्धान को आदुपालन करते ही हुए जिस तरीके से भारत आज आजे चल रहा है नए भारत का भुदय हो रहा है पुदान मंत्री नेरिंद्रमोदी इस समय स्वागत कर रहे हैं अंतराश्री प्रतिजीयों का विदेश्वी मेहमानों का धी पल्टी में पहुंचे हुए राश्राद भेक्षओं का खादी के अंगवष्तर से खादी जो कि बशस्तर नहीं व् discriminate है खादी जो की जिसमें महत्वाधान जी के एसे सूप्त पिरोए हुए हैं ऐसे ताने बाने बने हुए हैं जिसमें सत्याग्रह भी है जिसमें अस्ते अपरिग्रह की भीवात है जिसमें ब्रमचर की बाते कही गई हैं जो सानातन संस्कृती के मून बिंदु थे जो सानातन संस्कृती के मून नैतिक नियम थे उनके ताने बाने को फिरोकर जिस भारत का निर्माड किया गया है उसी नए भारत को नए अभ्युदय देने का कारे कर रहे हैं तो धानमंत्री नेरेंद्र मोदी जो की खादी के वस्त्रों से स्वागत कर रहे हैं राजगार्ट परिस्तर में पहुच चुकी हैं शेख हसीना वाजेद इनके वाली साहब जो की शेख मोजीबुर रहमान वो खुद महात्मा गांदी जी से प्रेरित थे और उन्होंने कई मौकों पर ऐसे कहा कि जब उन्होंने वहां के स्वतंता संघर्ष में निरेतुत्र का काम किया तो अनेक ऐसे मौके आए जब गांदी जी ने प्रेरणा दिय आंतराश्टी व्रतित्वों को चाहे वो जक्षन अफ्रीका के लिए संघर्ष करने वाले नलसन मंडेला हो या फिर शेख मोजीबुर रहमान हो या फिर मार्टिन लूथर किंग हो अनेक तरीके से एक समावेशी सम्मान जनक समाज की सापना करने का जो मंत्र दिया गांदी ुआ अल्या स्वह की सफके समावेशी विष्वा का निर्माड यहां पर सत्य और हिंसा के मूट्यों की प्रतित मूट्रा या किया गृषप आशे मूंब्यों को खाटितर कर देंका का निया राष्पता महात्मागान्दी ने और उन्हीं मूझन प्रद्थान मंत्री मैंने कर रहे हैं रधानमंत्री नरेंग्र मोदी खादी के अंगवस्तर से बागलादेश की लड़ाई में हम भूमिका निभाने वाले इनके पिता गांधी जी को आदर शुकुल ने बताते हुए कहा किया लेक ऐसे मौके जहां पर धैरे और संयम की परिक्षा होती है वहां पर गां करते हैं सत्याग्रा का नया पाठ सिखाते हैं और बताते हैं कि किस तरीके से दमनकारी शक्तियों को सत्य और हिंसा के हथियार से पराजित किया जा सकता है सत्य और हिंसा के जो हथियार का नया सत्याग्रा का निर्माड सत्याग्रा के हथियार का निर्माड का दीजी ने किय तक आप आपको विश्व संस्कृति के लिए अनुपम निधी है कि बग senateya करक्ति ही में हुई नजी के बाद अने घ्रोल संत्रत करें वने के लिन और पहुँच रहे राजड प्धानमंत्री नरेंगरमोदी अग्वानी कर रहे हैं राष्टा ध्यक्षों की और खादी के अंगवस्त्र के द्वारा उन्हें सम्मानित किया रहा है खादी जो की एक वस्त्र नहीं विचार है खादी जो की जिसमें गाधी जी के मूले समाहित है खादी जिसमें भारतियता समाहित है और पुनी खादी के अंगवस्त्र से स्वाधत किया जा रहा है विदेशी महमानों का प्धानमत्री नरेम, मोधी के द्वारा जाधी जी का पूरा जीवन दर्शन अगर देखें तो एक पूरी दुनिया के सामने एक अपरतिवी व्यक्तित्व है, जो सत्य हिंसा का पाठ पढ़ाता है, जो भारत के मूल्यों को भारत भारतीता के सनातन मूल्यों को आत्मसाथ करते हुए एक राजनेतिक रूप से नए संगर्ष के सिध्धान्त को स्थापित करते हैं महात्मा गांगी जहां पर सत्य का आध्रा है, जहां पर अहिंसा एक हथियार के रूप में है, जहां पर हिंसा को कोई जगह नहीं है, जहां पर रग्तहीन करांती की बात की जाती है, और रग्तहीन करांती ऐसी जिसमें सत्य रही साथे हत्यारों का इस्तेमाल हो प्रविन जुगनाथ मारिशस के राश्पते इस समय पहुच शुकर हैं राजधाट और रधानमंत्री नरेंद्र मूदी अगवानी कर रहे हैं स्वागत कर रहे हैं अंग वस्तरम देकर सभी विदेशी महमानों का और सभी राश्टा ध्य सब्सक्राइब भारत और मारिशस के संबंद अगर देखें या फिर भारत के अंगे सदसे देशों के साथ संबंद देखें तो बेहत प्रगाड हुए और जीट्वल्टी शिकर संबेलन इस इन संबंधों को और ज्यादा प्रगाड करने का एक है अपरती मौसर है यहां पर नए दिल्ली घोशडा पत्र के जरिए उपलब्दियों की नई राह दिखाई गई है पूरी दुनिया को एक मानो केंद्रित विश्व निर्मार की व्योस्थाक का जिसमें प्रतिपादन किया गया है मारिशस के राश्वपती प्रविन जुम्नाथ का स्वागत करते हुए पुदान मिंटरी नरेंगर मोदी राजगाट पर विदेशे महमानों राश्रा ध्यक्षों के आने का सिल्सिला लागाकार जारी है और गांधी जी के मूल्यों को आत्मसाद करते हुए नए आत्म निर के से गांधी जी के से धांतों को भी विदेशी महमानों को समझा रहें कि किस तरीके से गांधी आज भी भारत भारती इता और भारत की संस्कृति भारत के समाज भारत की सोच भारत की विदेशनीती और भारत के राश्ट निर्माड की नीतियों में समाहे थे गांधी जी ज साथ राष्ट्र मेरमार की कि इस महायग्य में रानमंत्री नरेंद्र मोदी लगे हुए कि विदेशी मेहमानों का स्वागत कर रहे हैं रानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ ही साथ महात्मा गांधी से जुड़े हुए अलेक विवरन और उत्तत्य बता रहे हैं विदेशी मेहमानों को गांधी जी के विराट विक्तित्तों के सामने पूरी धुनिया नत्मस्तव होगी आज पूरी धुनिया आज श्रद्धानजली देगी दुनिया के बड़े ताकतवर देशों के समूह के रूप में राश्टा ध्यक्षा और संगतनों के प्रमुक राजगाट लगातार अभिनादन कर रहे हैं भारत की परंपरा के अनुसाथ खादी के वस्त्रों से विदेशे महमानों का और एक-एक करके विदेशे महमान लगातार राजगाट पहुच रहे हैं दुनिया पर अगर सरवाधिक प्रभाव एक व्यक्ति के रूप में और सोच के रूप में अगर किसी ने पूरी दुनिया को प्रभावित किया है जिन्हों सत्य अहिंसा अस्ते अपरिग्रह और ब्रह्मचर के सिधान्तों को अपने जीवन में ढालते हुए पूरी दुनिया को सत्याग्रह का पाड़ सिखाया सत्य हिंसा का मार्व दिखाया अहिंसा को एक ऐसे उपकरण और हत्यार के रूप में स्थापित किया जो कि लगातार स्वाग्रह पहुंचने वाले राज़ाज पर दिखी मेहमानों का और गांधि जीके जीवन चरया से जुड़े खिया हुए आने nic बातों को विज्षे मेहमानों को बता रहे हैं और चकित कर देने वाला मुझित कर देने वाला महत्मा गांधी का वो व्यक्तित्व जो की अपने जीवन भर सत्य के प्रियोग में गांधी जी ने अपने जीवन को लगा दिया यहां पर उन्होंने आहिंसा के प्रियोग के द्वारा भारत को स्वतंता संगर् जिन्होंने सत्य और हिंसा के मार्ग से भरक वाजादी दिलाई जिन्होंने सत्य और हिंसा के मार्ग का प्रतिपादन करते हुए विश्व के अनेक उपनी वेशिक सक्ताओं को चुनोती देते हुए नए राष्टों के निर्माड में वहां के नेताओं को पत्प्रदर्शक के रूप में काड़े किया वही गांधी जी पूरी दुनिया के लिए शद्धे हो जाते हैं और शद्धा सुमन अर्फित करने के लिए पहुंचे हैं राष्टा ध्यक्ष, राजगाज, राष्ट के का महात्मा गांधी को एक निर्वात, निश्कंप, दीपशिखा आप देख रहे हैं जो कि हमको सरवोदय का पाठ पढ़ाती है, जो कि हमको सत्य अहिंसा का मार्ग सिखाती है, जो कि हमको पूरी दुनिया में वस्धोय कुतुमकम की बात कहती है, जो अहिंसा को परम सत्य बता महत्मा गाली ने कहा कि सत्य में इस्वर का वास होता है समाधी कस्तर पर अगर उन्होंने देख अगर देखा जाये तो सर्वुदे के द्वारा न्यास की भावना के द्वारा ट्रस्टी शुप के द्वारा उन्होंने एक ऐसे समावेशी समान समता मूलक समाज के निर्मार की स पहुचे हुए हैं राजगाट पर यहां पर शद्धा सुमन अर्पित करेंगे राश्पिता महात्मा गांधी को गांधी जी के व्रक्तित्तों को अगर देखे तो कहा गया है कि गांधी का करतव्य प्षेत्र दिककाल नहीं है गांधी है कलपना जगत के अगले यूग के गांधी मानवता का अगला उद्विकास है अगर देखें तो सत्य हिंसा का पाट पढ़ाने वाले महात्मा गांधी ने दुनिया के अनेक महापुरुशों को प्रेरित किया सत्य के संघर्ष के द्वारा नहे राष्टों के निर्मार में अपने साध्य और साधन दोनों की सुचिता की बात महात्मा गांधी करते थे अगर साध्ध्य के को हासिल करने में साध्धन की भी सुचिता नहीं है तो गांधी जी को वरेने नहीं था, गांधी जी को स्विकारे नहीं था साध्ध्य और साध्धन दोनों को सुचिता का, दोनों की पवित्रता का प्रतिपादन करते हैं महात्मा गांधी और सत्य हिंसा का पार्ट पढ़ाते हुए एक सत्य साधन के लिए सत्य साधन द्वारा सत्य साध्य की बात करते हैं सरवोदे के सिध्धान की बात महत्मा गांधी करते हैं इसमें एक समता मूलत समाज की स्थापना की बात हो भारत के अगर स्वतनिता संघर्शकुरूनूने नया राह दिखाया तो भारत में सामाजी कूरीटियों को समाप्त करने में भी महात्मा गांदी जिने पुरी दुनिया के सामने उदाहर प्रस्तुत किया, चाहे वो अश्प्रसिता को समाप्त करने की बात हो, चाहे वो दलितो धार की बात हो, चाहे वो अलग-अलग समाज के उन्नेयन की बात हो, समूचा का समूचा उनका व्यक्तित को, समाज के लिए और राष्ट के लिए मानोता के कल्यार के लिए समर्थी तरह, और मानोता के कल्यार का महमंत्र जो उने दिय कर दोंretsा ने सठ्य ने रूप पें देखा और सठ्य हिंसा प्रड़ित्य कि समाध. इ Completely इस योिस्त्त पर इस समय पूरी दुनिया पहुच रही हैं। दुनिया के शक्ति-श्याष देशों के संगठन का समूह और उनके राष्टा ज्यक्ष गल और अनेक अंतराश्री संगटनों के प्रमुख पहुंच रहे हैं जो कि शुर्धा सुमन अर्फित करेंगे राश्रुपिता महत्मा गांधी राजगाट पर आने का सिल्सिला विदेशी महमानों का लगातार जारी है प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी अगवानी कर रहे हैं विदेशी महमानों का आतित देवोभो हमारी परंपरा है और उसी परंपरा का निर्वहन करते हुए गांधी जी के विशारों को गांधी जी के मूल्यों को दुनिया में स्थापित करते हुए खादी के वस्तर से दाधी जी के जो मिचार हैं, दाधी जी ने खादी सूत कापने के लिए उन्होंने पूरी दुनिया को पूरे देश को उन्होंने पूरे देश को कहा कि हर व्यक्ति को श्रमदान करने के साथ ही साथ स्वदेशी का उन्होंने आहवान किया, सूत कापने का उन्होंने आहवान क ग्राम सुराज की जो संकल्पना उन्होंने की वह ऐसी संकल्पना थी जो कि कुटी रूद्योगों के स्थापना के द्वारा डाउं में ग्रामीर अर्थिविवस्था को बढ़ूत प्रोचाहन देते हुए कैसे भारत का निर्मार किया जाए जहां स्वाराज भी हो जहां सुर करके आज नय भारत को बढ़र रहे हैं जांदी घुन की अगवानी कर रहे हैं दाधी जी के परमप्रिये वस्थ खादी द्वारा अंगवस्त्र के ड्वारा उनको भेट करके और साथी साथ दांधी कुटीर के रूप में स्थापिड जांधी के मुल्यों को जांधी जी के स धान्तों के प्रतिवादन करने के स्वरूप के रूप में धान्दी जी के राजनीतिक सामाजिक और नहितिक नेवों को दुनिया के सामने एक बात स्थापित कर रहे हैं प्रगर्शित कर रहे हैं और भारत भारतियता की अगर बात करें तो उसको उन्रस्थापित कर रहे हैं पुद्धान मंत्री नरीम भूद लगातार विजेशी मेहमानों का आन्या का सिल्सिला लगातार जारी है और महत्मा गाधी जिन्होंने सत्या हिंसा के द्वारा पूरी दुनिया को नई रहा दिखाई सांत के अधिश्ठाता और सांत के प्रड़ेता यहीं पर चिर निद्रा में लीन है राजगाट भारत के फिर्दियों में राज करने वाले महत्मा गांधी का चिर विश्रा मुस्थल है और इस चिर विश्रा मुस्थल पर इस समय दुनिया के शक्तिशाली देशों के प्रमुख पहुँच रहे हैं शद्धा सुमन अर्पित करने के लिए भारत के राष्पिता महात्मा गांधी को और प्रदानमंत्री नहरे नमोदी खादी के वस्टर के द्वारा जो कि गांधी का सर्वोप्री ये वस्टर था जो कि जिसने की आजादी के अंदोलन में प्रमुक भूमिकाने भाई उन्धी कि देस्तिपपो कि द्वारा कर रहे कि भू команд के द्वाराक रहां मंतुटि मेरे द्मोक जड़र में नियुस्ति mode की दृजशिक ने दू के रहे हैं हमारे देशी महमारे कुश्य और हिंसा का वह पाथ जिसने पूरी दुनिया के इतिहास और भूगोल पर विशिष्ट छाप छोड़ी जिसने कई देशों के भूगोल को बदल दिया जिसने कई महापुरुशों के अभ्युदय में महतुपूर्ण भूमिका निभाई और यह पूरा का पूरा राजगात इस समाधिस्तल पर आज दुनिया श्रद्धावनत होगी जी 20 के राश्टाध्यक्ष संस्था प्रमुख वहां पर श्रद्धासुमंद करने पहुश रहे हैं महत्मा गाधी को यह दिर्वात निश्कंप दीपशिखा में जिसकी में बात कर रहा हूँ यह लव है यह वो लव है जो हमारी दिलों में जलती है गांधी के सत्याहिंता के सिधांतों के रूप में यह वो लव है जो कि हमें सत्यागरह सिखाती है यह वो लव है जो हमें सर्वोदय सिखाती है यह वो लव है जो कि समता मूलक समाज के लिए हमको प्रेरित करती है राजगाट पर जी ट्वल्टी सदस्य देशों के राष्टा ध्यक्षों और संस्था प्रमुखों के आने का सिल्सिला लगाता जारी है महत्मा गांधी ने एक समता मूलक समाज की स्थापना के निर्मान में प्राणप्रण से जुटे हुए है प्रदान मंतरी नेरे निर्मोदी जुन्हों है स्वच्छ भारत अभियान के जरिए कार्यांजीली स्वरूप राश्पिता महत्मा गांधी के जन्म दिन पर इस कारिक्रम का शुभारम किया और समुचा देश खुले में शौष से मुक्थ हुआ अतिथियों का अंग वस्त्र के द्वारा, खादी के वस्त्र के द्वारा खादी के वो वस्त जिन में घांधी जी के सिध्धान्थ समाहित है। और विदेशी महमानों को गांधी जीवन से संबंधित, गांधी जी के विचारों से संबंधित, गांधी जी के भारत भारती इता के मुल्यों से संबंधित, अनेक मानकों को, अनेक सिध्धानतों को प्रधानमंत्री नरे निर्मोजी विदेशी महमानों को बता रहे हैं किस त सत्याहिंसा का मार्ग अंसरन करते हुए एक शांति पोड़ सहस्तित्व वाले विश्व की निर्माड की कामनाथ। भारत की विदेशनीत में, भारत की अर्थनीत में, भारत की समाज शास्त्र में गान्धी जी का जो स्वरूप दिखता है, उस सर्मुदे के रूप में दिखता है। सत्य हिंसा के पुजारी के रूप में देखता है और भारत भारती इता के उस स्वरूप के रूप में देखता है गुस्वनातन संस्रती के मूल्यों को अपने में समाहित किये हुए पूरी दुनिया को बताता है कि किस तरीके से भारत भारती इता विश्व बंधुत की बात कर कि विश्व कल्यान की बात करती है, सांति पूरु सहस्तित्म की बात करती है और दुनिया के कल्यान की कामना करने वाला अकेला भारत वर्ष है और उसी भारत के अमरित काल में आयूद किये गए जी-20 के शिकर सम्मेलन में आज पहुचे हुए राष्टा ध्याच्ष और लाज्यारी और राजगाट पर पहुंच रहे हमारे विदेशी महमान अतित देवो भव हमारी परंपरा और उसी परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं प्रधानमंत्री नेरें निर्मोदी कांधी जी के विचारों को आत्मसाथ करके नए भारत के निर्मान में लगातार प्रान प्रण से जूपे हुए हैं अधानमंत्री नेरें दमोदी विदेशी महमानों का स्वागत करते हैं और लगातार विदेशी महमानों का आगमंजारी है राजगाट यचिझ प्रेश्य, प्रेश्ट , खर्ण करेंदेशी, दुज Cback एंधफ लगाट भ्रेशी, जिफरों दिसे म rare लातै के वगाता ने कि थक साथा आसंपी आफे हम आणा थी कुए कुए लागते यवाट प्रण不会रत दुक हबादया विड बीक भी बीद्श के एम गांधी जी के प्रिये वस्त्र खादी से खादी के अंग वस्त्र से स्वागत कर रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी विजेश्वी महमानों का और साथी साथ गांधी जीवंदर्शन से परिशित करा रहे हैं विजेश्वी महमानों को गांधी जीवंदर्शन के वो मूल सर्द्धान्त के साथ्याइफ, अपरी दुनिया के साम्मिन रखा यहां पर उन्हों ने सत्या इंशा का पाथ पूरी दुनिया को पड़ाया और सत्या इसा पाथ जिसने पूरे विश्व को रख्त हीन क्रांति का मार्ग दिखाया सत्याग्रह कि जब बात महत्मागाधी करते हैं तो सत्य के आग्रह की बात होती है उसमें हिंसा नहीं होती है सत्य के प्रत अटूत मिश्था होती है और अहिंसा का जो उन्होंने मार्ग दिखाया वह हिंसा का वह मार से हम शान्ति के द्वारा अहिंसा के मूल्यों को द्वारा अपने खित को अपने साध्य को हासिल कर सकते हैं कि गांधी जी पूरी दुनिया के लिए प्रेरणा स्रोथ हैं शांत के अधिस्ठाता शांती और अहिंसा के पत्प्रदर्शक एक ऐसा विराट व्यक्षित् जो कि युग प्रवर्तक के रूप में जाना जाता है जो कि पूरी दुनिया के सामने युग संस्थापत के रूप में जाना जाता है युग निर्माता के रूप में जाना जाता है आज राजगाट पर पूरी दुनिया श्रद्धाउनत होगी विन्याउनत होगी दुनिया भ करेंगे कार्यांजली अर्पित करने का यहलगातार राष्ट्ञमार के रूपकर अनुप अलग अलग शब्दों में बापू की अभिवन्जना की गई है कहा गया है बापू तुमने होम दिया जिसके निमितत है अर्पित सारी भक्ति हमारी उस पवित्र सपने को छमा शांति निर्भीत प्रेम को शतह प्यार हमारा उगा गये तुम भीज सीचने का अधिकार हमारा जो बीज वपन किया महत्मा गाधी ने अपने सिध्धान्तों के रूप में चाहे वो सिध्धान्त सत्य हिंसा परग्या अस्ते ब्रह्मचर के हो चाहे वो सत्याग्रह और सर्वोदे के सिध्धान्त हो चाहे वो ग्राम सुराज की स्थापना का संकल्प हो उन् को गांतों पूरी दुनिया को शकुत कर देता है कि किस तरीके से तद्यागए के प्रियोग के द्वारा हम अपने राजनीते खेतों को अपने सामाजी खेतों का पोश्वन कर सकते हैं पूरी दुनिया चकित होती है महात्मा गांधी के विराज व्यक्तित्त को देखकर कि किस तरीके से उन्होंने भारत को अपनी वेश्टिक सामराजवास से मुक्ति दिलाई भारत के आगादी के संगर्ष को अग्रदूत के रूप में अपनी भूमिका निभाई और किस तरीके से भारत को उनके सत्य और हिंसा के सिध्धान्तों के सामने वरतानिया सामराजवाद जोका और किस तरीके से उन्होंने अपने सत्यागरह के सिध्धान्त को पूरी दुन गांधी जी के अंदोलन में, सामाजिक उन्नेयन में, लोगों के उठान में, उन मंत्रों को आत्मसाथ करते हुए, गांधी जी के सिध्धान्तों को अपनाते हुए, समता मूलक समाज के निर्माण में अपना योगदान दिया। गांधी जी के जीवन दर्शन में आत्मसाथ हुए, गांधी जी के जीवन दर्शन से, समूचे देश ने देखा और समूचे विश्वन ने देखा, समूचे विश्वन ने सीखा भी और देखा भी किस तरीके से सत्य और अहिंसा के प्रयोग के द्वारा, गांधी देखा, मात्मा गांधी के जीवन देखा,नेत्य देखा, शद्धावनत है सत्य हिंसा के पुजारी के सामने एक-एक करके सिलसिला जारी है इस समय G20 सदस्य देशों के राष्टा ध्यक्षों और संस्ताओं के प्रमुखों का जो कि विशिष्टा मंत्री सदस्य देश है और अनेक संस्ता प्रमुख है वो पहुँच रहे हैं राजगा गांधी के विचारों को आत्म साथ की हुए खादी का अंगवस्त्र के द्वारा प्रधान मंत्री नेरेंद्र हो जी स्वागत कर रहे हैं विदेशियों महमादों और साथी साथ गांधी जी के जीवन शैली से उनको परचित करा रहे हैं इस तरीके के संत के रूप महात्मा क रूप में परिवराजियक कर रूप में अधिनंगे रहकर उन्होंने भारत के अच्वेशिक काल के भूखे नंगो के प्रतनित के रूप में भरतानिया सामराजिय रहों सद्था करने की राह उनोंने दिखाई। और जो शत्य हिंसा का आलाख हुनोने जगाया, वो आज राजगार्ग पत det, निर्वात भिशकंप दीप शिखा के सरह प्रज्वलित है, जो कि प्रेर्णा देता है समूच्ँे राश्ट को समूचे विश्व को, सत्य हिंसा का पाथ सिखाता है, सत्य हिंसा का मूलमंत्र बता को नई दिशा और राह दिखाने वाले महत्मा गांधी के सिध्धानतों का इस सबसे जादा प्रिणादाई सल है राजगार यहां पर जी 20 सदस्य देशों के प्रतनित राष्टा धेक्ष और विदेशी महमान और विशिष्टामनतित देशों के प्रतनित पहुच रहे हैं कुचित करो ना इनको गांधी का करतव खेत्र दिक नहीं काल है केवल भावगोलिक वातावरर में भावगोलिक परिस्थितियों में भावगोलिक खेत्र फल में गांधी के व्रतितों को विराट व्रतितों को समाहित नहीं किया जा सकता सीमित नहीं किया जा सकता उस अगले यूग की गाधी मानोता का अगला उद्विकास है यह कहा गया है यह माना गया है और जिस विश्व के पीपल संट्रिक एप्रोच की बात करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जी ट्वंटी शिकर सम्मेलन के जो धेवाटियों में जिन जब उन्होंने कहा क गानधी के सर्वोदे के सिध्धान से निकलता है कि जब वो कहते हैं कि प्रकृति हमारे ज़रूरतों को पूरा कर सकती है लेकिन हमारे लोब को नहीं हमारी नीट को पूरा कर सकती हमारी ग्रीट को नहीं तो वह सिद्धान वह प्रकिति सर्रक्षण के सिद्धान जलवाईू सर्रक्षण के सिद्धान इनका प्रतिपादन भारत भारतियता में किया गया जिनको आत्म साथ किया गां के सिद्धान्तों को समझा रहे हैं विदेशी महमानों को कि किस तरीके से बगेर खड़के बगेर ढालके साबरमती के संत ने देश की आजादी में योगदान तो दिया ही साथ उन्होंने मानोता के कल्याड में पूरी दुनिया के एक नई रहा दिखाई और वो रहा है सत्य औ कि राश्टा द्यक्षों के आने का सिलसिला लगातार जारी है राजगाट पर राजगाट यहां पर बापू की समाधियस्थल है राजगाट जहां पर मात्मा गाधी के सिध्धानतों का निर्वात निश्कमपदीप शिखा के रूप में भारत वहां पर एक धिव्य ज्योती प्रज्जोलित किये हुए है लगातार विदेशी महमान पहुच रहे हैं राजगाट और उनकी आगवानी कर रहे हैं प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी जोकी गांदी जी के विचारों को आत्म साथ करते हुए आत्म निर्भर भारत सबल भारत श्रेष्ट भारत एक भारत श्रेष्ट भारत स्वच्छ भारत सशक्त भारत का निर्मार कर रहे हैं आत्म निर्भर भारत के निर्मार में प्रान प्रण से जूटे हुए हैं और साथिसाथ 21 सदी के भारत को जगदगुरु भारत की पद्वीifferent दिलाने के लिएپ स्वागत कर रहे हैं गाधी जी के विशारों के प्रतीक खाधी के वस्द्र से स्वागत कर गाधी के वो सर्वप्रिये वस्त्र खादीज के द्वारा स्वागत कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विदेशी मेहमानों का। जारी है राजघाट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेहमानों की अगवानी कर रहे हैं। निद्रालीन हैं लेकिन निर्वात, निश्कंप, दीफशिखा के तरह उस सत्य हिंसा के सिध्धान्तों को पूरी दुनिया के सामने रखते हैं। और उसी दीफशिखा को भारत में पूरी दुनिया के सामने मसाल के रूप में जलाने का काम किया है। वसुदहयो कुटुमगम के सिध्धान्त के रूप में वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर के सिध्धान्त के रूप में। जब कि भारत मानों के इंद्रित विकास की बात करता है, जब भारत विश्व कल्यान की बात करता है। गांधी जी ने पूरे गाश्ट से आहवान किया था कि श्रमदान के रूप में चर्खा चलाएं चर्खा से सूथ काते और चर्खा के सूथ से काते गए वस्तरों का निर्माद ने भारत के स्वदेशी आंदोलन को उस समय सवराधिक गती दी जब विदेशी वस्तरों का बहिशकार किया गया धन मंत्री नरेंद्रमोदी उन्हीं विचारों को आत्मसाद करते हुए खादी को उन्होंने विचार के रूप में स्थापित किया और आज अगर देखे तो इस पूरे के पूरे एक दशक में जिस तरीके से भारत भारतियता के सिध्धान्तों की पुनुरस सापना हो रही है, गांधिवादी मुल्लों की पुनुरस सापना हो रही है, गांधी के सिध्धान्तों की वैश्विक पुनुरस सापना हो रही है, उस महायग्य को लगाता जारी रखे हैं प्रधानमंत्री नरे गांधी के बारे में कहा गया है कि एक ऐसा विराट व्यक्तित तो जिसने नकेवल दुनिया के इतिहास और भूगोल को बदला बलकि एक ऐसा विराट व्यक्तित तो जिसने दुनिया के अनेक महापुरुषों को प्रेरित किया दुनिया के अनेक देशों के स्वतंतरता संघर् चाहे वो अफ्रीका के देशों, जक्षन अफ्रीका जहां पर उन्होंने अपने सत्याग्रह के प्रयोग किये और सत्य का प्रयोग जो कि उनका आजीवन चलता रहा, ऐसे सत्याग्रह और सत्य के प्रयोगों से निकले हुए सिध्धान्तों को दुनिया के सामने उन्होंने रखा और दुनिया को सत्याग्रह के रूप में एक ऐसा मंत्र दिया जिसने दुनिया में समता मूलक समाज के स्थापना के लिए समावेशी समाज के निर्माड के लिए और रक्तहीन क्रांति के मारग को उन्होंने प्रशस्त किया सत्या ग्रह के सिद्धानतों के जाए है। तो पूरी दुनिया अगर आज दिल्ली में सिम्ठी हुई है, प्रमुख राश्टा ध्य благ साली देशों के राश्टा ध्याथ दिल्ली में J20 शिकर सम्विलण के लिए आए हुए हैं। इस समय वो राजगाट पहुँच रहे हैं सत्याहिंसा के पुजारी को शद्धा सुमन अर्पित करदे के लिए और लगातार महमानों का आदे का सिलसिला जारी है जर्मन चांसलर साथी साथ विदेशी महमान विदेशी संस्थाओं के प्रमुख राजगाट पहुच रहे हैं और वो शद्धा सुमन अर्पित करेंगे राश्पिता महत्मागानदी राश्पिता महत्मागाधी जिन्होंने सत्याहिंसा का मार्ग पूरी दुनिया को दिखाया जिन्होंने पूरी दुनिया को बताया कि किस तरीके सत्यागरह और सत्य के प्रयोग के द्वारा सामाजिक और राजिनीतिक करांग की जा सकती है शुबह साध्यन और शुबह साध्यन के द्वारा किस तरीके से समाविशी समाज का निर्मार किया जा सकता है साध्यन और साध्यन दोनों के शुच्ता के प्रवर्तक थे महात्मा गांधी जिन्होंने किसी ऐसे साध्य को फीकार नहीं किया जिसके अनुचित साधम हो। गाधी जी के परंप्रिय वस्त्र, खादी के वस्त्र के द्वारा, अंगवस्त्र के द्वारा धानमंत्री नरेग्रमुजी इस समय अभिबादन कर रहे हैं, स्वागत कर रहे हैं, विजेशी महमानों का जो की राजगात पहुंचे हैं। भारत से ख़देडने का काम किया, दशकों तक और आने वाले योगों योगों तक उस्तान्ति के विश्वास रखने वाले लोगों के लिए प्रिरणा सोथ हैं, जो उन्होंने सत्याग्रह का पाथ दुनिया को पढ़ाया, उसने अनेक रख्तिहीन करांतियों का मार्ग प्रश ही ट्वल्टी में आये हमारे विदेशी महमानों। सिहीन, तुम शुद्ध बुद्ध, आत्मा केवल हे चिर पुराण, हे चिर नवीन, तुम पूर्ण एकाई जीवन की, जिसमें असार भवशून नलीन, आधार अमर होगी जिस पर भावी संस्कृति समासीन। और सत्याग्रह की बात करता है, विदेशी महमान लगातार पहुंचरे राजगाट और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी स्वागत कर रहे हैं, खादी के वस्त्र के द्वारा, और उन्हें गाधी जी के मूल्यों को, गाधी जी के सिध्धान्तों को गड़ादी जी के जीव गाधी जी का विराक व्यक्ति तो चकित कर देता है, पुरी दुनिया को किस तरीके से रक्तहिन कांति का मार्ग उन्हों ने प्रशस्त किया, किस तरीके से उन्होंने सत्याग्रह का पाठ पढ़ाया, किस तरीके से उन्होंने दुनिया को सिखाया कि अस्ते और अपरिग्रह जो कि हमारे मूल सिद्धान्त है, हमारे सनातन संस्क्रिटी के मूल सतंभों में है, कि आवश्रक्ता से ज्यादा किसी चीज को संग्रहन किया जाए वह अपरिग्रह का सिद्धान्त है। अस्ते जो की चोरी न करने के सिध्धान्त को कहा जाता है। ब्रहमचरे जो की नैतिक नीमों के पालंग की बात करता है। सत्य जिसको इस्वर के रूप में माना गया और जिसको इस्वर के रूप में इस्वर के प्रतिरूप के रूप में महात्पागादी जी ने व्याक्षा तो निश्चत तोर से वह महामानों भारत के लिए नहीं पूरी दुलिया के लिए पूझ्जी हो जाता है वरेण हो जाता है समाधर का पात्र होता है और आज उसी समाध्रित विराट विप्तित्त को श्रधान जली और श्रधासुमन अर्पित करने के लिए पहुंचे हैं कि अगर देखे तो चाहे अर्जंटी नहीं हो जाता है तो किस तरीके से विश्वर्यापी है तो अगर देखे तो चाहे अर्जंटीना हो चाहे आस्टेलिया हो चाहे ब्राजील हो अनेक देशों में गाधी जी की मूर्तियों के स्थापना की गई है पार्क का स्थापना किया गया है गाधी जी के सत्यहिंसा प्रेम और भाईचारे के सिध्धान्त को अपनाया गया है और अनेक देशों में गाधी जी की प्रतिमाओं को समाध्रित तरीके से सापित किया गया है अगर देखें तो G20 देशों के बारे में ही अगर बात करें तो महत्मागाधी के 150 जहिंती पर 2019 में डाक्टिकट अर्जेंटीना ने जारी किया औस्टिलिया ने रोमा स्टीट पार्क लेंड ब्रिस्बेंड में महत्मागाधी की प्रतिमा का अनावरण किया राश्पति रावनात कोविल ने सिड्ली में महात्मा गांदी की पृटिमागा नावरण किया दीख़नी सदस्य देशो के प्रतिजिएों राश्पति धेक्षो के आने का सिल्थिला लगातार जारी है और प्रधानमंत्री नेरेंद्रमोदी उन्हें गांधी जी के मुल्यों से, गांधी जी के जीवनशैली से, गांधी जी के सिध्धान्तों से, गांधी जी के राजनीतिक, सामाजिक, वैचारिक सिध्धान्तों से परशित करा रहे हैं कि किस तरीके से उन्होंने सत्याहिंसा का पाठ पूरी दुनिया को पढ़ाया और किस तरीके से उन्होंने पूरी दुनिया को विश्व बंधुत और कल्यान का महामंत्र दिया गादी जी का विराट व्यक्तित पूरी दुनिया में बहुत आदर और सम्मान के साथ लिया जाता है अनेक राश्वाज्यक्ष जो भारत के दोरे पर आते हैं वो राजगाट पहुंशते हैं और उसे धासुमन अर्पित करते हैं बात अगर माटिल लूथर किंग की बाग करे तो जब उन्होंने भारत यात्रा की थी तो उन्होंने भारत यात्रा को और साथ ही साथ गांधी जी की समाधी पर पहुंचने के अपनी यात्रा को तीर से यात्रा सरीखा बताया था अनेक ऐसे विश्व के महापूरुष जिन्होंने अपने समाधी को और देश के निर्मान में अमूल योगदान दिया वो गांधी जी के विराट व्रक्तित उसे प्रेरित रहे जी टुन्टी देशों की अगर बात करें तो फ्रांस ने एक सो पचासवी जैनती मनाने पर डाक्टिकर जारी किया था जर्मनी ने ट्रायर में महात्मा गाधी की प्रतिमा का किया स्थापना की है इंडोनेशिया में अहिन्सा की धारा इस तरीके से वहां पर वही की वहां पर आश्रम गांधी पूरी संचालित होता है जो कि गांधी जी के सत्य अहिन्सा की विचारधारा एंडोनेशिया में प्रभाहिद कर रहा है इटली की अगर बात करें तो पृदाद मंतरी ըेरेंद्र मोदी दे रोम के शहर पियाजा में महात्मा गांधी की प्रतिमा पर उश्पांजली अर्पित की जो की वहाँ पर स्थापित है जब राश्टा ध्यक्षों का भारत दोरा होता है तो राजगार्ट पहुंच का श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं और जब भारती नेताओं का विदेश दोरा होता है तो गांधी जी को श्रद्धा सुमन अर्पित करना हमारी परंपरा का हिस्सा होता है हिरोश्मा जहाँ जिसने की परमाड हमले का दर्श जेला वहाँ पर हिरोश्मा में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा आरूर है कोरिया की अगर बात करें तो कोरिया में जो स्वदेशी आंदोलन चला और कोरिया के प्रमुकराष्टवादी नेताओं में चो मान सिख ने कहा कि उन्होंने गांधी के स्वदेशी आंदोलन से प्रेरणा ली जब उन्होंने विदेशी वस्तुओं के वहिशकार की बात की उसी तरीके से चोने कोरिया में बने हुए सामान को बढ़ावा देने के लिए प्रस्ताव रखा और कोरिया के लोगों से आर्थिक आत्मिर्भर बनने पर जोर दिया चोने स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से गांधी जी के उद्देशों के आधार पर देशी उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक मुहिम चलाई और उन्होंने गांधी जी को अपना फ्रेरणा स्थ्रोध बताया चाहे कोरिया हो चाहे जापान हो इटली हो मैक्सिको हो दक्षण अफरीका हो इन सभी देशों में गांधी जी का सम्मान इस तरीके का है कि एक महापुरुष के रूप में गांधी जी को सब वहां पर पूछते हैं रूप के विदेश मंतरी सर्गेई लावरो इस समय पहुच चुके हैं राजगाट कठीपय कारणों से राश्पति पुतिन का भारत आगमंजम नहीं हुआ तो रूप में विदेश मंतरी सर्गेई लावरो रूप के प्रतिधित्य करते हुए आये हुए हैं और भारत और रूस का जो समय की शिला पर अमिठ हस्ताख्यर के रूप में ऐसा संबंध है जो कि काल जाई संबंध है उन्हीं संबंधों को आगे बलाने के रूप में आज G20 शिकर सम्वेलंग में हिस्सा लेने के लिए सरगेई लावरो पहुचे हैं और सरगेई लावरो इस पहुचे हैं राष्ट्पिता महात्मा गाधी को श्रधासु मन अर्थित करने के लिए गर्म जोशी से स्वागत करते हुए विदेश मंतरी सरगेई लावरो का जान मंतरी नरेंद्र मोदी भारत और रूस का जो संबंध है वो अटूत संबंध है समय की शिला पर हस्ताक्ष करने का काम किया है जब भारत और रूस जैसी महाशक्तिया दुनिया के सामने होती है तो देख रहें कि किस तरीके से गर्म जोशी से स्वागत किया है प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने विदेश मंतरी सरगेई लावरो का राजगाट पर एक-एक करके विदेशी महमानों राश्टा ध्यक्षो, जी टुल्टी के सदस्य देशो, आमन्तर देशो के सदस्यो का आगमन लगाता जारी है राजगाट पर प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी अगवानी कर रहे हैं महत्मा गाधी ने दक्षण अफरीका के निर्माण में अपूर्ण योगदान किस तरीके से दिया की जब उन्होंने करमचंद गाधी के रूप में दक्षण अफरीका में अपने फीनिक्स फार्म के स्थापना की इस तरीके से उन्होंने वहाके लोगों को सत्यागरा काइगा। इस तरीके से एक वकील के रूप में काम करते हुए उन्होंने सत्यागरा कै he. पहली सीख महीं पर सीखी डख्शन अफ्रीका में जाधी जी के राजदेतिक और नैतिक विचारों को आगे बढ़ाने का काम लगातार किया गया और अंतिता डक्षन अफरीका ने रंगभेद को दरकिनार करते हुए, नसल भेद को दरकिनार करते हुए, स्वतनता संघर्ष के रूप में अपने राश्ट को उन्होंने नए तरीके से व्याख्षाइद किया, मैक्सिको, डक्षन अफरीका, जापा, नेटली, अनेक ऐसे जिनके देश में राश्ट्पतिया महत्मा गांधी को बेहत समादर हासिल है, पूरी दुनिया मुने समादर हासिल है, और अनेक राश्टा ध्यक्ष और विदेशी महमान इस समय लगातार पहुच रहे हैं, राजगाट शद्धा सुमन अर्पित करने के लिए राश्ट्पत की कामनाकी और जिन्होंने भारत, भारतीता और सनातन के मूल्यों को अपने में समाहित करते हुए दुनिया को शांतिपूर सहस्तित्तो का राह दिखाया, धानमंत्री नरेंदर मोजी स्वागत कर रहे हैं, खादी के वस्त्रों के द्वारा विदेशी महमानों का और उन्हे गांधी जी के जीवन शैली, जीवन दर्शन, उनके सामाजिक, राजनीतिक विचारों से आउगत करा रहे हैं कि किस तरह एक तपस्वी के रूप में, किस तरह एक परिवराज्यक के रूप में, किस तरह एक सन्यासी के रूप में, उन्होंने अपने पूरे जीवन को राश राजगाट पर सभी विदेशी महमानों के आने का सिल्सिला लगातार जारी है जो की श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे राश्ट्रपिता महत्मा गांधी को भरतानिया सामराज जिवाद की छूले हिला देने वाले महत्मा गांधी जिनको कभी उद्धत मानसिक्ता ने अधनंगा फकीर कहा था आज उसी राश्टर के भारती मूल के प्रधान मंतरी है रिश्य सुनक को भारत भारती इता को पूरी दुनिया में नए सीरे से व्याक्षाइद करता है और रिश्य सुनक का बहत गर्म जोशी से स्वागत करते हु पुद्धान मंतरी नरेंधर मोली खादी के वस्तर के द्वारा स्वागत कर रहे हैं ख़ादी का वह वस्तर जो कि सर्वोप्रिय था गाननधी जी को और जो कि गाधी जी के मूल्यों को अपने में समाहित करता है जो कि आजादी के अंदोलन में प्रमुभूमिका निभाता है जो कि स्वदेशी की विचारधारा को आगे बढ़ाता है जो कि ग्रामीर कुटूरी द्योगों को बढ़ावा देता है क्योंकि ग्रामीर सुराज के स्थापना की बात करता है और इसी तरीके से सुराज से सुराज के स्थापना में लगातार लगे हुए है। प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी बिहत गर्म जोशे से स्वागत कर रहे हैं, ब्रिटन के प्रदानमंत्री रेशे सोनाथ का। जोको विडोडो पहुचे हैं, राजगाट और एक-एक करके राष्टा ध्यक्षों के आने का सिल्सिला लगातार जारी है। एक-एक करके राष्टा ध्यक्ष पहुच रहे हैं और प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी खादी के वस्तर से जो कि खादी परयाय हैं गांधी के विचार का उससे अंग वस्तर से स्वागत कर रहे हैं। रेशम के अंगवस्त से स्वालत कर रहे हैं विदेशी महमानों का और उन्हें गांधी जी के जीवन दर्शन के बारे में गांधी जी के सिध्धान्तों के बारे में आउगत करा रहे हैं कि किस तरीके से विश्व बंधुत्त के मूल मंत्र को ध्यान में रखते हुए, किस तरी किस तरीके से सर्वोदे की बात करते हुए किस तरीके से ट्रस्टीशिप की बात करते हुए किस तरीके से समता मुलक समाज के निर्मार की बात करते हुए किस तरीके से लिंगभेद को समाप्त करने की बात करते हुए किस तरीके से अश्परिसिता को समाप्त करने का आहवान प कर दुनिया के सामने है और मंठि नरेंद्रमोदी के सबल सशक्ति नेटूत्य के द्वारा नहीं भारत का आभिधर ho रहा है एक ऐसा भारत जो की एक भारज्रेश्त भारत के भावना को पुरी दुनिया के सार्फित कर रहा है आत्म नीरभर भारत के रूप में लगातार विदेशी मेहमानों के आने का सिलसिला जारी है राजगाट पर जहां चिर्द निद्रालीन है राश्ट पिता महत्मा गाधी दानमंत्री नरेंद्र मोदी अगवानी कर रहे हैं हमारे विदेशी मेहमानों का राश्टा ध्यक्षों का संस्था प्रमुखों का अंतराश्टी संगत्नों के प्रमुखों का और साथ ही साथ हमारी जुआतिति देवो भो परंपरा है उसको आगे बढ़ा रहे हैं और शर्खा गांधी जी को उनके जीवन का दिंशरिया का अभिन अंग रहा सूत कातने का उन्होंने अहवान किया अजादी के अंदोलन के समय और यसी ने भारत के ग्रामीर सुराज के स्थापना की हर वेक्त इसे श्रमदान की बात आहवान की राश्पिताब महात्मा गांधी ने स्वदेशी के अंदोलन को उन्होंने बढ़ावा दिया विदेशी वस्तों के बहिशकार की उन्होंने जब बात की हैं स्वदेशी की जबंबात करते हैं भारत के आप मिर्भर होने की जबंबात करते हैं भारत के घरेलू उत्पात को बढ़ावा देने की जबंबात करते हैं खादी के वस्तों के उपयोग की जबंबात करते हैं अपने आसपास निर्मित होने वाले वस्तूओं पर स्वाभिमान पूर्वकुन के उपभोग की स्वदेशी का मूलमंत और सर्वोदे का मूलमंत ट्रस्टीशिप का मूलमंत सत्याहिंसा का मूलमंत सत्याग्रह का मूलमंत आज भी प्रासंगिक है और इन्हीं मूल मंत्र को ध्यान में रखकर भारत की सामाजिक राजनेतिक विदेशनीत पर इस पर अमिट छाफ है राश्रकिता महत्मा गांधी की जिनकी समाजिराज घाट पर पहुँच रहे हैं दुनिया भर के शक्तिशाली देशों के प्रतिनी थे राश्रा अध्यक्ष जो की जीट्वन्टी शिकर सम्वेलम में हिस्सा लेने के लिए दिन्मी में मौजूद हैं लगातार पहुँचे इन राश्रा ध्यक्षों का, संसा प्रमुखों का, प्रतिदियों का स्वाधत किया प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने राजगाट जैए परकुल तो राजगाट पर तमाम जो गिदेशी महवान है वो पहुँच रहे हैं और अंतराश्रे संगट्षनों के ये प्रमुख हैं जो आज महात्मा गान्धी के समाधी राजगाट पर उनका आना जारी है और आजगाट पर भारत के प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी उनका खादी से बना अंगवस्त्र उन्हें ओढ़ा कर उनका स्पागत कर रहे हैं और आप देख सकते हैं किस तरह से लगातार जराश्रे धक्षों का इन प्रमुखों का भारत आने का भारत में जो ये पहुँचे हैं जी ट्वेंटी समिट में शिर्कत करने के लिए कितिहास यहां पर रचा गया है लगातार विदेशी मेहमानों का आगमन हो रहा है राजगाट पर एमैनुवल मैक्रा राजगाट पहुच चुके हैं और विदेशी मेहमानों के आने का सिलसला लगातार जारी है प्रधान मंत्री नरेनर मोदी विदेशी मेहमानों का स्वागत कर रहे हैं पूरे विश्व भरके शक्तिशाली देशों के प्रत्ति धिनेता राश्टा अध्यक्ष जीट्वंटी शिकर सम्मेलन महिस्ता लेने के लिए दिल्ली पहुचे हैं और आज सम्मेलन के दूसरे दिन पहला कारिकरम के तौर पर श्रद्धा सुमन अर्पितकर में पहुचे हैं पहले कारिकरम के तौर पर राजगाट पर सभी राश्टा ध्यक्ष रुमैनुल मैक्रा का ब्यहत गर्मजूशी स्वागत कर रहे हैं जानमंत्री नरेंद्रमोदी ख कि भारत भारतियता का प्रतीर हाथ से बुनावा ये खादी हैंडलों जो भारत के कारिकरों की भारत की ब्रांड खादी के एक बहुत खुफरत तस्वीर पेश करता है और हम देख सकते हैं जिए इस वक्त बाक्रावन में साबर मती आश्रम की तस्वीर यहां पर लगाए ग के बारे में इस तस्वीर की महत्व के बारे में जो इस वक्त मारे पीछे हम देख रहे हैं तमाम अथीतिगर्ड जो पहुँचे हैं राजगाट में और प्रधानमंतरी नरेंद्र रुमूदी का एक बहुत ही सहज एक उनका अंदास है उनका लहजा है जिस तरह से तमाम तो किस तरह से वंचितों समाज के अंतिम छोर पर खड़े लोगों की सेवा करने के उनके मिश्ण का अनुकरण करना कितना महत्वपूर्ण है और यहां पर लगातार विभन मंचों पर कल जीट्वेंटी के मंच पर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी क जिकर किया राश्चुपिता महत्मा गांधी का जिकर करते हैं और ने कहा कि किस तरह से पंक्ती में खड़े आखरी व्यक्ति तक भी वो लाब पहुँशने चाहिए उसे वो अधिकार मिलने चाहिए और इसी के लिए वो लगातार प्रयासरत हैं कैसे जो प्रगती है वो मान लब्धी यहां पर रही है भारत की कि कैसे जो हमारा आगे बढ़ने का जो नजरिया है जीडीपी ग्रोथ का जो नजरिया है उसे बदल के कैसे हम उसे मानव केंद्रित कर सकते हैं कैसे हम अपनी अर्थ व्यवस्था को people oriented कर सकते हैं अपने प्रगती को आगे बढ़ा सकते ह जब हम सतत भविश्य के लिए सतत विकास की बात करते हैं, हरत विकास समझोती की प्रगती में हम जब तेजी लाना चाहते हैं, तो कैसे 21 सदी के लिए बहुपक्षिय संस्थानों को हमें मस्पूत करना होगा और इसके लिए लगादार भारत जो है वो अपना पहर बढ़ा रहा है और आज पूरा विश्व देख रहा है कि किस तरह से भारत इन तमाम मुद्दों को लेकर अपनी आवाज मुखर कर रहा है और बिल्कुल हम तयार हैं निट्रिद्व के लिए टकनीकी परिवर्तन की बात करें या फिर डिजिटल सारवजन syrup बन्यादी ढांची की बात करें यह तमाम वो चीज़े हैं जो भाविश्वे किक्षेत्रूं को अत्यादिक प्राथ्मिकता हम यहां देते हैं लैंगिक समानता की बात हो, महिला सशक्तिकरण की बात हो, या फिर विश्व शान्ती की बात हो, ये तमाम वो चीजें हैं जिसे सुनिश्चत करने के लिए अब हम तमाम लोग, हम सभी देश सामुही क्रूप से काम करेंगे। तो लगादार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोरी खुद वहां मौझूद हैं, राजखाट पर तमाम विदेशी महमानों का स्वागत करने के लिए, दुनिया भर से आए ये राश्ट्र धहक्षा पहुंच रहे हैं, राजखाट, राश्ट्रपता, महात्मा गांधी को श्रधां अर्पित करने के लिए, किस तरह से इस फक्त तमाम विश्व के नेता भारत में मौझूद हैं, एक सार्थिक चर्चा के लिए, सेरिल गाम फोसा, दक्षन अफरीका के राश्ट्रपती पहुचे हैं, राजघाट, धान मंतरी नरेंगर मोडी, अगवानी करने के लिए, प्रस्तुत है, राजघाट पर राश्टा ध्यक्षों का गर्मजोशी से स्वाज़त कर रहे हैं, और दक्षन अफरीका की अगर बा दक्षन अफरीका में ही उन्होंने रंगभेद नीत का उन्होंने विरोध किया, दक्षन अफरीका में उन्होंने लोगों को सत्य के आगरह का पहला पाठ सिखाया, दक्षन अफरीका में ही लोगोंने महत्मा गाधी ने वो तथ्य स्थापित किया, जिसने पूरी दुनिया को सिखाया कि किस तरीके से एक समता मूलक समाज के निर्माण में अपने हितों के पोशन के लिए सत्याग्रह का उत्यों किया जा सकता है पुदानमंत्री नरे निर्मोदी स्वागत कर रहे हैं सिरिल गामत फोसा जो की पहुचे हुए हैं राजगाट एक विराज वर्टित्यों को श्रधासुमन अर्पिट करने के लिए जिन्होंने न केवल भारत के लिए बलकि द्यक्षड अफरीका के लिए न केवल एशिया के लिए बलकि समूचिय यूरोप और अफरीका के देशों के लिए ऐसे सिध्धान्तों और मान्कों का प्रतिपादन किया जिदों ने अनेक देशों के निर्मार में अनेक महापुर्शों के वर्तित्यों के निर्मार में अपना अनुपम योगदान देया राजगाट से सीधा प्रसारण यहां पर G20 शेकर सम्वेलन महिस्ता लेने आए दुनिया के शर्तिशाली देशों के राश्टर प्रमुक संस्था प्रमुक प्रतिनीच पहुच रहे हैं राश्ट पिता महात्मा गांधी को शद्धा सुमना प्रतिनीच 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 और तमाम उस नफरत से लड़ सकते हैं जब हम बात करते हैं जलवायू परिवर्तन से मुकाबला की और परियावरण की रक्षा की तो कहीं न कहीं जो उनके विचार रहे हैं महात्मा गांधी के किस तरह से उन्होंने आज भी महात्मा गांधी विश्व के उन लाखों करोडों लोगों के लिए एक आशा का किरण है जो समानता समान समावेश और सशक्तिकरण से भरपूर जीवन जीना जाते हैं विरले ही लोग ऐसे होंगे जिन्होंने मानव समाज पर उनके जैसा गहरा प्रभाव छोड़ा हो महात्मा गांधी ने भारत को सही अर्थों में सिध्धान्त और वहवार से जोड़ा था यहाँ यहाँ पर किस तरह से हम लगातार यह जिकर करते हैं कि भारत विविजदाओं से भरा देश है इतनी विविजदाओं वाला कोई देश अन्ने देश आएधी धर्ती पर हो शादी कोई ऐसा वैक्ती था जिसने उपनिविश्वात के खिलाव संघर्ष के लिए हम सभी को एक जुट किया जिसने लोगों को मदभेदूं से उपर उठाया और वैश्विक मंच पर भारत का गौरव बढ़ाया तो वो महात्मा गांधी थे और उन्होंने इसके शुरवात भारत से नहीं बलकि दक्षन अफ्रीका से की थी बापु ने भवश्य का अंकलन खिया और स्थितियों को व्यापक संदर्व में समझा और वे अपने सिध्धानतों के प्रती अंतिम सांस तक प्रतीपद रहे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हमें एक बार फिर ये याद दिलाया कि बापु के जो विचार है वो 21 सदी में भी उतने ही प्रासंगिक्त हैं जितने की उनके समय में थे आज भी हम बापु के विचारों के जरिये कई समस्याओं का समधान कर सकते हैं जिनका सामना आज ये दुनिया कर रही है आज आतंगवाद, कट्टरपंथ, उगरवाद और विचार ही नफरत देशों और समुदायों को कही न कहीं विभाज़त करती नजर आती है तो यहाँ पर शांती और अहिंसा के बापू के सपष्ट अहावान से हम मानफता को एक बार फिर एक चुट कर सकते हैं वाले व्यक्ति पूरे वसुधा को अपना कुटुम मानते हैं और इसी को प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने राजनईक और कूटनीतिक इस तर पर स्थापित करते हुए वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर का नारा दिया और यही हमारा धेवाग के रहाजी टुल्ट को हटाते हुए भारत ने स्थापित किया कि मानों के इंद्रित विकास बहत जरूरी है कि इसमी सदी में भारत ने पूरी दुनिया के सामने बड़ी मुखर तरीके से कहा कि एक बहुपक्षवादी, बहुलतावादी और बहुपक्षवादी, विश्वका निर्मार बहत जर किया गया है वो बहुत जरूरी है मानोता के कल्यान के लिए और इन सभी सिध्धान्तों को अगर देखें तो इन में महत्मा गाधी सिध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् बढ़ावा देने के विचार का भी रोथ करता है जो महिलाओं के सशक्ती करण के बात करता है तो उनी सिद्धांतों के एक कदम और आगे ले जाते हुए भारत ने महिलाओं के सशक्ती करण के साथ ही साथ महिलाओं के नरेतित्तु में विकास की बात कही उसी से एक कदम आगे बढ़ते हुए उसी से सीख लेते हुए भारत ने मानो केंद्रित विकास की बात दुनिया के सामने रखी और वो दिल्ली घोश्वापत्र में दिख रहा है वो जी ट्वंटी शिकर सम्मेलन में भारत के अध्यक्ष्टा में साल भर में पूरी दुनिया ने देखा है कि किस तर प्राडर में भारत की महत्वण भूमिका होगी जिसमें गाधी की आवाज भी होगी ग्लोबल साउच की भी आवाज होगी जिसमें विकास सिल देशों की आवाज होगी जिसमें एक समता मूलत कल्यानकारी विश्व निर्मान का लक्ष होगा बिल्कुल एक ऐसा समय है जब पूरा विश्व इसफ़क जलवायू परिवर्तन और पर्यावरण की रक्षा के बारे में बात कर रहा है जहां यह वो विश्व है जो इसफ़क अचरशा के केंद्रुपिंदू में है और कहीं न कहीं आज भारत ने ये दिखा दिया कि दुनिया को आज भी गांधी के विचारों से वो सहारा मिल सकता है वो दुशा मिल सकती है कि हम जलवायू परिवर्तन की अगर हम बात कर रहे हैं या पर्यावरण की रक्षा की बात कर रहे हैं तो कैसे इस दशा में एक साथ मिलकर आगे बढ़ा जा सकता है प्रकृती है तो विकास भी है जहां विकास भी और विरासत भी यह है भारत का मूल मंत्र जो लगातार हम देख रहे हैं और कैसे 1909 में गांधी ने इन विचारों को उस पक्त पूरे दुनिया के साथ सांचा किया प्राकर्टिक संसाधनों का उप्योग करते समय कैसे हम सैयम और करुणा दोनों का नुपालन कर सकते हैं यह सल्हा उन्होंने उसी वक्त दी थी और खुद इसका पालन करके एक मिसाल कायम की थी आज एक बार फिर 21 पी सदी जब एशिया की है 21 पी सदी हमारी है यह वक्त हमारा है ऐसे में किस तरह से हम गांधी के विचारों को आत्मसाथ करकर पुरे विश्व के सामने एक मिसाल कायम कर सकते हैं उन लाखों करोडों लोगों को समानता सम्मान और समावेश के साथ उनका जीवन यापन करने में की मदद कर सकते हैं ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ किया एक बड़ी उपलब थी यहाँ पर G20 की अध्यक्षदा के दौरान जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि सबका विकास सबका विश्वास और सबके साथ के साथ कैसे बढ़ा जाता है लेकिन अपने हित को भी ध्यान में रखते हुए एक बेहत सबस्ट संदेश पूरे विश्व को कि दुनिया के इस हिस्से की मुश्किलों को इस हिस्से के मुद्दों को अब आप नजर अंदास नहीं कर सकते और राजगाट पर प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वागत कर रहे हैं विदेशी मेहमानों का लगातार पहुशने का सिल्सिला जारी है राजगाट जहां पर सत्यहिंसा के पुजारी सांत के अधिश्ठाता राष्ट पिता महत्मा गाधी एक जोती पुंज के रूप में विद्यमान है जहां से पूरी दुनिया सत्यहिंसा सत्यागरह की सीख पूरी दुनिया सीखती है सत्यहिंसा सत्यागरह के पाठ यहीं राजगाट से पूरी दुनिया आज देखेगी कि किस तरीके से दुनिया के ताकतवर देश जी ट्वंटी सदस्य देश देश के महात्मा गांधी के सामने श्रधाउनत होंगे श्रधासुमन अर्पित करने के लिए पहुचे हैं राजगाट और उनकी अगवानी प्रदान मंतरी नरियंदर मोधी ने की है दुनिया के अने धिगज महापुर्शों पर महात्मा गांधी का प्रभाव रहा अगर देखे तो च चाहे निलसन मंडेला हो चाहे मार्टिन जूतर लूथर किंग जूनियर हो या फिर अनेक ऐसे लोग अलबर्ट आइंस्टीन इन सबके ऐसे कथानक है ऐसे कथन है ये बताते हैं कि एक विराट व्यक्तित्रों के रूप में पूरी दुनिया महत्मा गाधी को जानती है भारत मह गाधी को इसी रूप में पूछता है और पूरी दुनिया और दुनिया के सक्तिशाली देशों के राष्ट प्रमुख श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे विन्याउनत होंगे श्रद्धा उनत होंगे श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे राजगाट पर यहां उनके भारत की सबसे बड़ी शक्ति है भारत की सबसे बड़ी खासियत है हमारी विवदता और कैसे इस विवदता में एकता के मूल मंत्र को लेकर हम आगे बढ़ते हैं एक भारत के मंत्र को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं लगातार इसकी एक जलक हम आपको दिखा रहे हैं जो यहां और शद्धा सूमनर करेंगे राष्ठपता महात्मा गांधी को दुनिया के सबसे बड़े लोगतंतर के राष्ठपता महात्मा गांधी जिनको नेता जी सुभाश अंद्र वोस ने सबसे पहले राष्ठपता की उपादी दी जो कि पूरे यूरोप और पूरी दुनिया में के रांतिवीर के रूप में जाने आते हैं और अमेरिका के राश्ट्रपती जो वाइडन इस समय पहुचे हैं राजगाट श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए राश्ट्रपता महात्मा कांधी को अमेरिका के चालिस वे राश्ट्रपती जोसेफ आर बाइडन दुनिया दुनिया भर में जो वाइडन के नाम से मौशूर है और बहद महत्वपूर्ण ये उनका भारत दौरा है चीट्वेंटी में शर्कत करने के साथ साथ भारत के साथ जो अमेरिका के दिवे पक्षिया वारता हुई है वो भी बहद महत्वपूर्ण है भारत और अमारिका के बीच के और प्रगाड होते संबंधु में और जया अगर देखे तो इससे पहले अमेरिका के प्रसे दाश्वेत नेता और डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग जूलियर ने जब भारत का दोरा किया था तो उन्होंने अपने उस दोरे को तीर सेयात्रा कहा था और राश्पती जो वाइडन का गर्मजूशी से स्वाड़क कर रहे हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी गाधी जी के विचारों के प्रतीक खादी के वस्तर से अंगल वस्तर से यहामारी परंपरा हयाती के देवोग हो की और गाधी जी के विचारों के प्रतीक खादी के वस् 17 तक वो अमेरिका के उपर आश्ट्रोपती रहे और इस्टेंवरी दोवजार एक्स को बाइडन ने अमेरिका के 46 पे राश्ट्रोपती के रूप में श्रपत ली और फिर यहां पर जो पीछी तस्पीर है सावरमती आश्रम की उसके बारे में उसे बात करते हुए प्रधानमं उसकी जलक हम देखते हैं अपने हैं उसको चरितार्थ करवे में जो नीती निरमाता नीतियों का निरमार करते हैं वो हम देख रहे हैं कि किस तरीके से अमेरिकी राश्ट्रपती जो बाइडन और भारत के प्रधानमंतरी नरेंद्रमोदी इस समय मौझूद है राजगाट पर प्रधानमंतरी कि बात कही थी और उन्होंने कहा था कि अगर उन्हें किसी भी रियल हीरो से मुलाकात करने कि उनकी जो लालसा है वो महत्मा गांधी है और एक वास्तविक हीरो के रूप में एक वास्तविक नायक के रूप में वो महत्मा गांधी को मानते हैं तो दुनिया के नेक राश्ट कि गांधी जी के मूल्यों की और पूरी दुनिया उन मूल्यों से उरण कभी नहीं हो सकता क्योंकि गांधी ने सत्य अहिंसा सत्याग्रह का जो पार्ट दुनिया को पढ़ाया उसने दुनिया को सिखाया कि कैसे शांति-पूर्स आहस्तित्रों से लोग रह सकते हैं लुइस इनासियो लूला डी सिल्वा ब्राजील के राश्ट्रपति पहुच चुके हैं राजगाट जो की इनकी अगवानी की भारती विदेश मंत्रा लेकर अधिकारियों और वो पहुच रहे हैं राजगाट यहां पर प्रदान मंत्री नेरेंद्र मोदी मौजूद हैं लूला सिल्वा 22 के राश्ट्रपति चुनाव में भारी बहुम्ट सेनों ने जीत हासिल कर, जनवरी 2023 में तीसरी बार राश्ट्रपति पत्की शबट ली और वो ब्राजिलियन ओरडर ओफ मेरित समेत कई पुरुसकारों और पत्कों से सम्मानित किये जा चुके हैं तो G20 शिकर सम्मेलन में दिगजनेता इस वक्त राजधानी दिल्ली में हैं और इस वक्त तस्वीरों में हम देख सकते हैं कैसे लूला डासिल्वा राश्ट्रपती ब्राजील पहुंचे हैं राजगाट राश्ट्रपता महात्मा गांधी को अपनी श्रधांशली अर्पित कर लिए और एक बार फिर प्रदान्मन्द्व्री नरेंद्र मूदी ने उनका स्वागत किया और खांधी के अंगवस्त्र से उनको पहनाते हुए और उनन से बाते करते वे और उनको बताते हुए कि क्या महत्व है इसका साबरमदी आश्रम का और गांधी का जिहां वैश्विक चुनोतियों का समाधान ठूनने के लिए जिस तरह से तुनिया के कई बड़े देशों के राश्ट्र प्रमुख भारत का रुख कर रहे हैं भारत का भारत को देख रहे हैं और आज तमाम राश्ट्र धक्षों का है जी ट्वेंटी समिट में शामिल होने के लिए भारत में और भारत उन्हें दे रहा है वो समधान जो तरदाई है समावेशी है और एक सामुहिक समाधान तयार करने की जिमेदारी कहीना कहीना भारत की है जो समावेशी है महत्वकांशी है लेकिन कहीना कहीन नर्नायक साब करने के लिए ये वो भारत है जो आज हर बाधा को तोड़ते हुए आगे बढ़ रहा है और नय भारत के निर्माण में प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी प्राण प्रण से जूटे हुए हैं और दुनिया जी टून्टी शिकर सम्मेलन के जरीए देख रही है कि कैसे एक भारत स्वाभिवानी राश्ट के रूप में एक सशक्त राश्ट के रूप में कात्म निर्भर राश्ट के रूप में और साथिसाथ भारत के नीतियों को, भारत की रीतियों को, भारत के सिद्धान्तों को, भारत के मूल्यों को, भारत की इच्छाओं को, समावेशी रूप में समाहित किया गया है, न्यूडल ही लीडर्स डेक्लेरेशन में, जो की सरुसमती से, आमसमती से, कल स्विकार किया गया, G20 शिखर सम सम्मेलन का ये आयोजन आज उसका दूसरा दिन और दूसरे दिन इस सम्मेलन में आने वाले सदस्य देशों के राश्टा ध्यक्ष, आमंत्री देशों के प्रत्निधी, राश्टा ध्यक्ष और अनेक संस्थाओं के प्रमुक पहुचे हैं, राजगाट उलगातार पहुच रह रहे हैं इन विदेशी मेहमानों का आतिति देवोभव की हमारी परंपरा से गाधी जी के सरवप्रिय वस्त्र खादी से उनका अलंकरन कर रहे हैं और ये पूरा का पूरा राजगाट का खेत्र आज शक्तिकेंद्र बना हुआ है दुनिया की सभी ताकतवर देशों के प्रमु साथ करेंगे और उनका अपने जीवन में अनुशीलन पर शीलन करेंगे जिससे की मानुक केंद्रित विकास की मूलधारा को आगे बढ़ाते हुए विश्व कल्यार के नीति को स्थापित किया जा सके विश्व कल्यार की भाउना को शरितार्थ किया जा सके उसे धरातल पर आया जा सके और इन ही मूल्यों को स्थापित किया भारतिये राजदीत में और विश्व राजदीत में भारतिये नीतियों में और विश्व परिद्रिश में महत्मा गांधी ने इन्होंने सत्य को इश्वर का रूप बताया अहिंसा को परमधर्म बताया और सत्याग्रह को सब भूगोलिक और अइतिहासिक कथानुकों का निर्माड हुआ इतिहास और भूगोल बदले पूरे ग्लोब के और भारत की शक्ति को भारत के सामर्थ को भारत के सिध्धानतों को दुनिया ने देखा और इस समय पुर्दान मंत्री नरेंद्रमोदी, सदस्य देशों के जो वाइडन के साथ और साथी साथ अन्ले जो विदेशी महमान हैं, उनके साथ राजगाट पर मौजूद हैं और राष्पिता महात्मा गांधी को शद्धा सुमन अरपित करने के लिए अग्रसर हैं लगतार प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी ये बात कहते हैं कि महात्मा गांधी के आदर्श विचारों को उनके प्रियासों को और अधिक उसका प्रचार प्रसार करना, उन्हें जन जन तक पहुंचाना और किस तरह से आज की कीसपी सदी में भी उनके विचारों को आप मसात करके आगे बढ़ना एक प्रयास लगतार प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी का रहता है उनके विचारों को उसे और अधिक कितने प्रसंगिक हैं वो आज भी 21 सदी में लगतार प्रधानमंत्री मूदी कहते हैं कि गांधी के विचारों से उनको प्रेड़ना मिलती है आगे बढ़ने की भारत के 140 करोड भारतवासियों के आकानशाओं को उनके सपनों को साकार करने का जो मांदा है जो एक प्रेड़ना है वो कहीं न कहीं प्रधानमंत्री मूदी को मिलती है महात्मा गांधी के विचारों के जरिये और देखें ये अद्भुत द्रिश राजगाट पर इस समय जब दुनिया के सरवाधिक शक्त शाली देशों के राश्टा अध्यक्ष राश्ट प्रमुक प्रतिने थी इस समय वहाँ पर मौझूद है और वो पहुच रहे हैं महात्मा गांधी की समाधी की तरफ राश्पत अधनी अल्बनीज ऐसे अनेक राश्टा ध्यक्षिस समय मौझूद हैं पहुच रहे हैं राश्ट पिता महात्मा गांधी की समाधी पर श्रद्धासों मना रपित करने के लिए सुने बंदे दिंदान करे के नीरे वाज का जमना रिष्ण राखे वाज का जमना रिष्ण राखे नदन जननी ते नीरे वाज नदन तो ते ने गई एज इन पराए जाने रे वाज नदन तो समध्रुष्टीने खुश्ण थागे परस्त्री जेने माते रे समध्रुष्टीने खुश्ण थागे परस्त्री जेने माते रे जिवात की असत ना बोले जिवात की असत ना बोले परदन नब जारे आदरे वाज नब जनतो तेले कई एजे पीड़ पराए जाने ले वाज नब जनतो मुह माया व्यापे नहीं जेने दुर्ण बरागे जना मन मारे मुह माया व्यापे नहीं जेने दुर्ण बरागे जना मन मारे राम ना बच्रू ताने लागे राम ना बच्रू ताने लागे रगलती रथ तेला कानो मारे रश्पर MS.ाज़कίνर आप्सरश और यूए तूर्ण बरागे ज्टे जने जनतो मैं वैंक्युष्ण भैडियाब च्सेल्ड़न करते हैं, इसलनौश का सीस्टनौ करते हैं, कि वोजए ऐना अंत हैं, ह Воnąुटबंहरा लुटवल्या थे खाहत जैंने नवीं Вас जैंने का सर अनत हैं, झाल झाल Thank you, Excellencies. आई भुण के संते प्राओं विपादर्गुपती रागाव राम संते नाम संब को सें ले भगवान इश्वर ना तेरे नाम समगो समधी बेवाद्यवार्ग रगुपती रागाव राजाय रागाव पती तपावन सीतारा इस समय G20 देशों के राष्टा अध्यक्षों प्रतिद्यों ने राजगाट पहुचकर प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी के साथ राष्ट्पिता महत्मा गाधी को शद्धा सुमन अर्पित किये राष्ट्पिता महत्मा गाधी की समाधी पर शद्धा सुमन अर्पित किये अगर इनमें देखें तो ब्राजील के राश्पती लूला डिसिल्वा, अस्ट्रेलिया पीम एंथनी अलबनीज, जॉर्जिया मेलेवनो, जोको विडेडो, रेचेप तैयब अर्दोवान, सिरिल रामफोसा, दक्षन कोरिया के राश्पती यूंग सुकियोल, समेत अनेक महिस्ता लेने के लिए दिल्ली पहुचे हैं, उन्होंने राजगाट पहुचकर श्रद्धाणजली अर्पित की राश्पता महात्मा गांधी को, ऐसा क्षन जयागर देखें तो कभी कभी आता है कि जब दुनिया की इतने बड़े शक्तिशाली देशों के राश्टा अध् प्रवर्तक के रूप में, एक युग निर्माता के रूप में महत्मा गांधी को पूरी दुनिया याद करती है, यह द्रिश्चे आप देख रहे हैं कि कैसे जी ट्वन्टी शक्रणाज़ देखें